तो आज इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं आफ्टर मार्केट कार एक्सेसरीज का सबसे best Android car stereo four plus sixty four में। मतलब जितने भी Android Stereo आपने देखे होंगे ना फोर प्लस सिक्सटी फोर में सब इसके सामने पानी पानी है। बिकॉज ये स्टीरियो आता ही कुछ ऐसे ब्रांड की तरफ से है जिसका नाम सुन के आप भी बोलेंगे वाह क्या चीज दिखा दी है आपने। बिकॉज इसका ब्रांड नेम काफी ज्यादा एडवांस है, इसके फीचर जब मैं बताना चालू करूंगा ना वो भी बहुत ही ज्यादा एडवांस है। एंड सिर्फ एडवांस नहीं है, बेसिक टू एडवांस है। अगर आप इसका बेसिक सीरीज स्टीरियो का रिव्यू आपने मेरे यूट्यूब चैनल पर देखा होगा तो उसमें भी जो फीचर मैंने बताए थे वो छोटे मोटे फीचर नहीं थे। तो बगैर किसी देरी के आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो में पहली बार है तो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। एंड आज हमारे पास आ चुका है yuemi ecosystem brand की तरफ से M4 Android car stereo. And अब आप सोच रहे होंगे कि ये भाई कौन सा ब्रांड ला लिए आप। ये ब्रांड है yuemi ecosystem जो आता है Xiaomi brand की तरफ। Xiaomi ने जैसे MI को बनाया, पोको को बनाया, Redmi को बनाया, ठीक उसी तरह ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में Xiaomi brand ने yuemi ecosystem को बनाया। मतलब Xiaomi brand के अगर आप दीवाने हैं या टीवी वगैरह यूज करते हैं, MI का फोन वगैरह यूज करते हैं, कई के हाथों में मैंने पोको का फोन देखा है, Redmi का देखा है। एंड अगर आप अपनी कार में भी उस ब्रांड का कोई कंपोनेंट यूज करवाना चाहते हैं, कोई भी ऐसा डिस्प्ले वगैरह यूज कराना चाहते हैं, तो आपको आफ्टर मार्केट कार एक्सेसरीज में मिलेगा yuemi ecosystem के नाम से। तो आज जो हमारे पास मॉडल है वो है M4। और मैं क्यों बोल रहा हूं कि ये फोर प्लस सिक्सटी फोर में सबसे बेस्ट Android Car Stereo है, ये आपको अब जब मैं फीचर बताना चालू करूंगा ना तो आपको एक बार में चीजें समझ में आ जाएंगी। सबसे पहले बात करते हैं वारंटी की। तो सबसे पहले बॉक्स के जो फ्रंट साइड वाला पार्ट है वहां पर वारंटी मेंशन है 24 मंथ की, बट एक पीछे स्कैनर दिया हुआ है। अगर आप इस स्कैनर को जिस दिन आपने स्टीरियो परचेस किया है उस दिन रजिस्टर्ड करते हैं ऑनलाइन, तो आपकी जो वारंटी है इस स्टीरियो की 3 महीने की बढ़ जाएगी। मतलब ये पहला आफ्टर मार्केट में ऐसा Android Stereo है जिसकी वारंटी है 27 महीने की। अगर मैं स्पीकर आउटपुट की बात करूं जो कि कार के अंदर सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, और ये आउटपुट जो अब मैं बताने वाला हूं ये चीप क्वालिटी का Android Stereo आपको फोर प्लस सिक्सटी फोर में कभी नहीं दे पाएगा। एंड जितने बड़े ब्रांड है वो इतना ही देते हैं, और वो आउटपुट है फोर इंटू फिफ्टी वॉट का। Blaupunkt, Nippon, Hypersonic, Moco, Crosslink wheel, Zinox, map my India, इस तरह के अगर आप बड़े ब्रांड में जाएंगे तो वो जो आउटपुट प्रोवाइड करते हैं कार स्टीरियो के अंदर वो है फोर इंटू फिफ्टी वॉट का। एंड अगर मैं इसके ब्लूटूथ वर्जन की बात करूं तो ब्लूटूथ वर्जन है 5.0। अब तक का सबसे best Bluetooth version Android car stereo के अंदर, मोबाइल फोन के अंदर नहीं बोल रहा हूं, Android Car Stereo के अंदर मैंने हजारों Android Stereo लगाए हैं।
लेकिन जो क्लैरिटी आपको ब्लूटूथ 5.0 में मिलती है ना, वो 4.0 या 4.1 इन सारे में नहीं मिलने वाली है। तो ब्लूटूथ 5.0 काफी ज्यादा अच्छा है। प्लस ये जो स्टीरियो है 4G सिम को भी सपोर्ट करता है, आप 4G सिम भी लगा सकते हैं। देन ये जो स्टीरियो है ये 5G हॉटस्पॉट को भी सपोर्ट करता है। एंड अगर आपने देखा होगा एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह कनेक्ट करते हैं तो सबसे पहले ब्लूटूथ से कनेक्ट किया हम लोगों ने फोन को एंड्रॉइड कार स्टीरियो से, देन फोन का वाईफाई ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। तो वो इसलिए ऑन होता है कि एंड्रॉइड ऑटो अपना हॉटस्पॉट ऑटोमेटिक ऑन करके अगर आपने एप्पल का फोन कनेक्ट किया है तो उसे देता है, या फिर एंड्रॉइड का कनेक्ट किया है तो उसे फिर देता है हॉटस्पॉट अपना। तो 5G हॉटस्पॉट देगा भी, सपोर्ट भी करेगा एंड देगा भी। उसकी वजह से क्या होगा कि ब्लूटूथ एंड एप्पल कारप्ले की जो कनेक्टिविटी है वो बहुत ज्यादा फास्ट हो जाएगी। तो ये जो स्टीरियो है ये हॉटस्पॉट के एपी बैंड 2.4 गीगाहर्ट्ज को एंड 5.0 गीगाहर्ट्ज को भी सपोर्ट करेगा। एंड अगर बात करें कैमरे वगैरह की तो रिवर्स कैमरे को भी सपोर्ट करेगा। आप चाहते हैं फ्रंट एंड बैक डीवीआर लगाना चाहे फुल एचडी क्वालिटी में, H D one zero eight zero twenty five hertz की मैं बात कर रहा हूँ, फुल एचडी क्वालिटी में डीवीआर को भी सपोर्ट करेगा, रिवर्स कैमरे को भी सपोर्ट करेगा। प्लस yuemi ecosystem का प्रॉपर 360 Bird View Camera भी आता है, उसका भी रिव्यू हम करने वाले हैं। मेटल का कैमरा आया है पहली बार आफ्टर मार्केट में फ्रंट एंड बैक साइड का। तो ये जो स्टीरियो है ये 360 कंपैटिबल स्टीरियो है, बट इसके साथ में कुछ नहीं आता है, सिर्फ आपको प्लेयर मिलेगा हर एक मॉडल में yuemi ecosystem के। M6 में 360 साथ में है, बट M4 जो है ये ओनली प्लेयर आता है बस। एंड अगर हम बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें जो प्रोसेसर है वो है क्वाड कोर टर्बो प्रोसेसर, जो कि आपको स्पीड प्रोवाइड करेगा 2.0 गीगाहर्ट्ज की। एंड क्यू एलईडी डिस्प्ले है, मल्टी बैंड इक्वलाइजर है, फुल्ली लोडेड डीएसपी इसमें दिया हुआ है। देन फोर प्लस सिक्सटी फोर ये स्टीरियो है, 360 को भी रिकॉर्ड करेगा, 4 एंगल में रिकॉर्डिंग होगी। देन अगर मैं बात करूं एंड्रॉइड वर्जन की, तो इसमें जो एंड्रॉइड वर्जन है वो है एंड्रॉइड वर्जन 10। और अगर मैं स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करूं तो 1280 बाई 720 पिक्सल की जो स्क्रीन क्वालिटी है वो आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी। एंड एफएम में आपको आरडीएस फीचर भी देखने मिलेगा। तो स्टीरियो काफी ज्यादा प्रीमियम है एंड इसमें सिम ट्रैकिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है। मान लो कार कहीं जा रही है तो आप उसे फाइंड कर सकते हैं, बट वो फाइंड माई डिवाइस के थ्रू होता है। सिम लग सकता है तो फाइंड माई डिवाइस आप अपने फोन में डाउनलोड करेंगे, इस सिम के ईमेल आईडी को अपने फोन में डालेंगे फाइंड माई डिवाइस में। आजकल वीवो, ओप्पो वगैरह में बाय द कंपनी वो जो ऐप है इंस्टॉल होके आया रहता है फोन के अंदर, तो उसके थ्रू आप पता कर सकते हैं कि भाई किस एरिया में हमारी कार खड़ी है या फिर इग्निशन ऑन कंडीशन में किस जगह पर सिम ऑन है। एंड अगर मैं बात करूं इसकी एमआरपी की, तो उनतालीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की एमआरपी है। एंड अगर मैं बात करूं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की, मैंने ये स्टीरियो 20 से 25 गाड़ियों में इंस्टॉल किया है। एंड जिस जिस की गाड़ियों में मैंने ये स्टीरियो इंस्टॉल किया है ना, उन लोगों ने मुझे बोला है कि भाई कमाल की चीज इंस्टॉल कर दी है, हमें और कुछ नहीं चाहिए। तो कंप्लीट जो डेमो है इसका देने वाला हूं। साउंड आउटपुट सुनेंगे, रिवर्स कैमरे की क्वालिटी देखेंगे, एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी देखेंगे, एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी देखेंगे।
360 कैमरे की भी क्वालिटी दिखाऊंगा इसी वीडियो में, बने रहिएगा मेरे साथ में, और yuemi ecosystem की ही दिखाऊंगा एंड सारी चीजों को टेस्ट करने वाले हैं। बट उससे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो पॉलीथीन वगैरह हम लोगों ने निकाल ली है। देन यहाँ पर काफी ज्यादा प्रीमियम पैकेजिंग में ये स्टीरियो आपको देखने मिलता है। इसे कर लेते हैं साइड। देन बॉक्स वगैरह तो अपने किसी काम का नहीं। इसके अंदर दो चीजें आएंगी, पहला वारंटी कार्ड, दूसरा यूजर मैनुअल। दोनों को कर लिया हम लोगों ने साइड, व्हाइट पेपर को भी हम लोगों ने कर लिया साइड। एंड ये है वो कमाल की चीज जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो इसे हम कर लेते हैं साइड, इसे भी हम कर लेते हैं साइड। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीके से फ्रंट का look, back chassis with cooling fan. अच्छा, कूलिंग फैन के बारे में मैं एक चीज आपको बताना चाहूंगा। आपने कोई ऐसा एंड्रॉइड स्टीरियो लिया है जिसमें कूलिंग फैन लगा हुआ है तो एक्सटर्नल माइक लगवाने मत भूलना, क्योंकि जब सीपीयू हीट होता है एंड कूलिंग फैन ऑन होता है तो उसकी जो नॉइज है वो इंटरनल माइक कैच करने लग जाता है और उस समय काम करेगा एक्सटर्नल माइक। कुछ स्टीरियो ऐसे हैं, हर स्टीरियो में ये चीज नहीं होती, बट कुछ स्टीरियो ऐसे हैं जिसमें ऐसा हो सकता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें। फिलहाल इसको कर देते हैं हम रिमूव एंड देन ये है हमारा स्टीरियो, इसे भी रिमूव कर देते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं। देन सेंटर में है ब्रांडिंग एंड आइए अब इसे लगाते हैं डेमो में और हम पता लगाते हैं कि क्या कुछ फीचर है इसके अंदर। एंड चीज वाकई में मुझे तो पता है मजेदार है, बट आपको भी तो लगनी चाहिए मजेदार। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं yuemi ecosystem का जो M4 मॉडल है वो हम लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है। बट अगर आप ये स्टीरियो लेते हैं तो उसके साथ में आपको ये एक फोर जी एंटीना का केबल और ये एक फोर जी एंटीना का दूसरा केबल मिलेगा, दो यूएसबी सॉकेट, एक एक्सटर्नल माइक, इंटरनल माइक भी है एंड काफी ज्यादा पावरफुल है। देन एक gps antenna wire, CAN bus wire, reverse कैमरे की वायर, ये है रिवर्स कैमरे की वायर, ये है कैनबस वायर, ये है फोर जी सिम स्लॉट का ऑप्शन जो कि आपके ग्लो बॉक्स में रहेगा एंड ये दोनों भी ग्लो बॉक्स में मिलेंगे। एंड then woofer, RCA Jack. तो इन सारी चीजों को हम कर लेते हैं साइड एंड आते हैं अपने स्टीरियो के टॉपिक पर वापस। तो यहाँ पर प्रॉपर एनिमेशन के साथ में हमारा जो स्टीरियो है वो ऑन हो चुका है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं यूएसबी मैंने लगा के रख दिया है। एंड यहाँ पर देखिए कुछ चीजें आपको नजर में आ रही होंगी। ये जो स्टीरियो है ये कंप्लीटली डिफरेंट है। सबसे पहले music, call, navigation, video, CarPlay. तो जो इंपॉर्टेंट चीज है सबसे पहले मैं आपको उसे दिखाता हूं। सबसे पहले देखते हैं इसके रिवर्स कैमरे की क्वालिटी। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो कैमरा लगा है वो है H D one zero eight zero twenty five hertz वाला कैमरा, जो कि फुल एच डी क्वालिटी होती है। तो रिवर्स कैमरे की क्वालिटी कुछ इस तरीके से आएगी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आपने ये देख लिया तो इसमें डीवीआर का भी सपोर्ट है एंड 360 का भी। देखिए फ्रंट लेफ्ट राइट सारे चारों कैमरे के एंगल को शो कर रहा है। अगर चार कैमरा लगाते हैं तो चारों कैमरा ऑन हो जाएगा, 360 लगाते हैं तो 360 ऑन हो जाएगा। यहाँ से इसको कट कर देते हैं।
Then four plus sixty four में ये किंग है सारे स्टीरियो में। एंड अब मैं आपको दिखाता हूँ AndroidAuto का इंटरफेस। AndroidAuto प्रॉपर तरीके से कनेक्ट करके हम लोगों ने रख लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये फोन का इंटरफेस है। देन यहाँ से आएंगे तो प्रॉपर तरीके से चीजें काम करना स्टार्ट हो जाएंगी। ये जो है नेविगेशन का प्रॉपर ऐप है। एंड यहाँ से है विंक म्यूजिक, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सारे जो म्यूजिक के लिस्ट है वो आ चुके हैं। देन फाइव जी हॉटस्पॉट को सपोर्ट करेगा, मैंने आपको बता ही दिया था। आठ से दस सेकेंड में, आठ से दस सेकेंड से कम में भी AndroidAuto एंड CarPlay को कनेक्ट कर देगा। तो AndroidAuto का ऐप ये है एंड ये है CarPlay का ऐप। एंड उसके बाद अब मैं आपको दिखाता हूं इसकी वीडियो क्वालिटी, साउंड आउटपुट भी सुनेंगे, वीडियो में बने रहिए आप। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फुल एचडी क्वालिटी में वीडियो को ये सपोर्ट करेगा। चाहे जितना मर्जी एचडी क्वालिटी वीडियो आप डाउनलोड कर लीजिए और इसमें इंस्टॉल कर लीजिए, या तो फिर यूट्यूब में जाकर फुल एचडी में प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेके वीडियो को प्ले कर सकते हैं। कहीं से बग देखने नहीं मिलेगा, कहीं से हैंग प्रॉब्लम देखने नहीं मिलेगी। तो वीडियो की क्वालिटी आप लोग यहाँ पर साफ-साफ देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से नजर आएगी। ओवरऑल अगर मेरे एक्सपीरियंस की बात करो, इसे मैंने मल्टीपल कार्स में इंस्टॉल किया है, बहुत सारी गाड़ियों में इंस्टॉल किया है and response are very fantastic, काफी ज्यादा अच्छा स्टीरियो है। देन यहाँ पे बहुत सारी चीजें आ जाती है। एंड यहाँ पर ओ टी ए, मान लो कल को कोई स्टीरियो में बग वगैरह आता है, सॉफ्टवेयर वगैरह का अपडेट आता है, तो यहाँ पर चेक फॉर अपडेट में आप जाएंगे, क्योंकि प्रॉपर ऐप इंस्टॉल है तो आप इसे सॉफ्टवेयर अपडेट भी कर सकते हैं। एंड ये पहला ऐसा स्टीरियो है जिसमें किसी भी तरीके का पासवर्ड आपको डालना नहीं पड़ेगा। जैसे कि एग्जांपल के लिए कार वाले ऑप्शन में गए, अब ये जो सेटिंग है, मान लो आपके पास वॉल्क्सवैगन की कार है, आपके पास स्कोडा की कार है, तो उसमें क्या होता है, वायर कम होते हैं, कार के इंजीनियर सारी चीजों को कैनवस से चलाते हैं। तो बाकी सारे स्टीरियो में अगर कैनवस को सेट करना होता है तो हमें फैक्ट्री सेटिंग के अंदर जाना होता है, फिर एडवांस सेटिंग में जाना होता है, फिर कहीं जाके कैनवस सेट होता है। बट यहाँ पर देखिए कार वाला ऑप्शन ओपन है, यहाँ पर कोई पासवर्ड नहीं मांग रहा है, आपको सिंपली रेस वाला कैनवस है तो रेस पे क्लिक कर देना है। देन यहाँ पर वॉल्क्सवैगन की कार है तो वॉल्क्सवैगन पे क्लिक कर देना है। देन मान लो यहाँ पर कोई सी आपके पास जैसे कि पसाट वगैरह है तो पसाट वगैरह में क्लिक कर देना है। देन डिफॉल्ट करके वो कैनवस जो है सेट हो जाएगा एंड कार के सारे ओईएम फीचर शो होने लग जाएंगे। तो कैनवस वगैरह में कोई भी पासवर्ड डालने की जरूरत आपको नहीं है। देन थीम का ऑप्शन है, इसमें आप लोग देख सकते हैं दो थीम दिए रहते हैं एंड दोनों ही थीम कमाल के हैं। बाकी अगर सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह आता है तो थीम जो है बदल जाएगा। एंड रेडियो का इंटरफेस कुछ इस तरीके से आएगा। ये रहा ऑटो सर्च का फीचर, ऑटोमेटिक ये सारी चीजों को, सारे स्टेशंस को जो है सर्च कर लेगा। तो यहाँ से आ जाते हैं हम बैक। देन उसके बाद आता है म्यूजिक। म्यूजिक आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, अभी साउंड आउटपुट हम लोग सुनने वाले हैं बट लास्ट में सुनेंगे, आप बने रहिए। तो म्यूजिक का आउटपुट कुछ इस तरीके से आएगा। लाइब्रेरी में अगर आप जाएंगे तो यहाँ से यूएसबी के म्यूजिक चूज करके आप म्यूजिक को जो है प्ले कर सकते हैं। तो म्यूजिक का इंटरफेस आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा।
देन उसके बाद फाइल मैनेजर है एंड उसके बाद गैलरी है। ये दोनों दिखाना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, चलते हैं सेटिंग में। अब सेटिंग में देखिए ये जो स्टीरियो है ना काफी सोच समझ के बनाया गया है एक एंड यूजर के लिए, एक कार के ऑनर को क्या चीज चाहिए इसका पूरा ध्यान रखा गया है इसमें। मान लो आपको डिस्प्ले से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना, सेटिंग में जाना है एंड डिस्प्ले वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। डिस्प्ले की सारी सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाएगी, चाहे वो वॉलपेपर सेटिंग हो चाहे वो प्रीसेट बूट लोगो हो, तो सारे कार ब्रांड्स के बूट लोगो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। डिस्प्ले से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है आप यहाँ आके सॉल्व कर लीजिए। ब्लूटूथ ऑन ऑफ करना है वो कर लीजिए, वाईफाई का ऑप्शन, देन मोबाइल डाटा मैंने आपको बताया सिम स्लॉट वाला ऑप्शन है। देन वॉल्यूम, वॉल्यूम में यहाँ पर हर जगह का वॉल्यूम है, navigation volume, media volume, phone volume, ring volume, voice assist का volume, startup volume, navigation alert, mix volume, सारे वॉल्यूम यहाँ पर। बीप एंड माइक्रोफोन को आप किस में चलाना चाहते हैं, इंटरनल में चलाएंगे या एक्सटर्नल में चलाएंगे, सारे ऑप्शन आप खुद ही सेट कर सकते हैं। देन एप्लीकेशन में है fluency mode, auto restart mode, सारे ऐप का कंट्रोल इस तरीके से बनाया गया है कि आपको एकदम इजी टू यूज हो चलाने में। देन यहाँ पे रिवर्स मोड में आप आ जाते हैं एंड यहाँ पर देखिए हम लोगों ने फोर चैनल एचडी कैमरा को सिलेक्ट करके रखा है। यहाँ पर देखिए 360 AVM Pro HD front rear record, मतलब ये हो गया डीवीआर, ये हो गया 360 एवीएम प्रो का, तो वो सारी चीजें आप चला सकते हैं। बाकी क्वालिटी में चले, जैसे कि यहाँ पर फॉर्मेट है तो आप देख सकते हैं नॉर्मल कैमरे को भी सपोर्ट करेगा, C V B S, N T S C। मान लो क्रेटा आपने ली, उसमें आपने ये स्टीरियो लगवा लिया बट आपकी कार में ओरिजिनल कैमरा लगा हुआ है तो वो इस फॉर्मेट में चलेगा। एंड आफ्टर मार्केट में दो तीन कैमरे आते हैं, C V B S, N T S C भी आता है, 720 भी आता है, 1080 भी आता है, तो सारे फॉर्मेट यहाँ पर सपोर्ट करेंगे। देन यहाँ पर है पैनल की लाइट, लाइट वगैरह, साइड बटन के लाइट वगैरह को अगर आपको कस्टमाइज करना है तो आप यहाँ से कलर वगैरह चेंज कर पाएंगे। देन यहाँ से अगर आप अप्लाई करते हैं तो कुछ इस तरीके से कलर इसका हो जाएगा, रेड में करना चाहे रेड में, ब्लू में करना चाहे ब्लू में, कुछ इस तरीके से इसका कलर जो है इस कीपैड लाइट में अप्लाई हो जाएगा। देन टाइम एंड डेट को आप सेट कर पाएंगे। S W C setting interface यहाँ पर है एंड सारे स्टीयरिंग व्हील के बटन को आप पेयर कर सकते हैं। एंड ये सेट इस तरीके से करता है, इतना एक्यूरेट करता है तो कभी इतना एक्यूरेट सेट करता है कि कभी आपका स्टीयरिंग व्हील कंट्रोल डिसमैच हो ही नहीं सकता। देन यहाँ पर आप लोग सिस्टम में आएंगे तो सारी स्पेसिफिकेशन यहाँ पर शो हो जाएंगी, जैसे कि फोर जी बी रैम है, sixty four G B internal storage है, स्क्रीन रेजोल्यूशन भी यहाँ पर शो हो रहा है twelve eighty by seven twenty, Android version eleven, M C U का version, serial number, configuration, E M I number, system को रिबूट कर पाएंगे, कुछ सेटिंग गड़बड़ हो गई फैक्ट्री रीसेट कर पाएंगे। Then system update and online update भी अगर आपको करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो सेटिंग के अंदर काफी अच्छे सारे फीचर्स हैं एंड कोई भी पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं है। देन यहाँ पर ऑक्स का भी ऑप्शन है, अगर आपकी कार में ऑक्स है तो ये यूज कर लीजिए। वैसे आजकल ब्लूटूथ से हर कोई प्ले करता है। यूएसबी का वीडियो आउटपुट दिया हुआ है, क्रोम ब्राउजर है, Google map, play store, YouTube आप जानते ही हैं। देन यहाँ पर डीएसपी में अगर हम लोग जाएं तो डीएसपी जो है फुल्ली लोडेड डीएसपी है। यहाँ पर लाउडनेस का ऑप्शन पहले दिख रहा है, मिडिल रखना है, हाई रखना है, लो रखना है, मल्टीपल ऑप्शन मिलेंगे, है ना। ये स्पीकर के लिए है। देन यहाँ पर डिफॉल्ट में कौन सा प्रीसेट आपको चाहिए, कौन सा इक्वलाइजर डायरेक्ट चाहिए, वोकल चाहिए, पावरफुल चाहिए, फ्लैट चाहिए, सारे इक्वलाइजर मिल जाएंगे। ये फुल्ली लोडेड डीएसपी है। एक होता है सिर्फ इक्वलाइजर, उसको डीएसपी लिख के डाल देते हैं, नहीं, ये फुल्ली लोडेड डीएसपी है। ये जो ग्राफ है ये आपका देखिए ग्राफिक्स इक्वलाइजर, एक ग्राफ दिख रहा है ग्राफिक्स इक्वलाइजर। देन यहाँ से मैनुअल इक्वलाइजर है, है ना, यहाँ पर आपको ग्राफ नजर आएगा। देन साउंड स्टेज में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप अपने कार के अंदर जो स्पीकर लगे हैं उसे मेजर करके डाल सकते हैं कि स्टीरियो से वो कोई एक स्पीकर कितनी दूरी पर है, उसके हिसाब से कार, कार के अंदर जो स्पीकर के सारे साउंड है वो सराउंड करेंगे। देन यहाँ पर फेडर एंड बैलेंस का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है। डिले एडजस्टमेंट का आप यहाँ पर देख सकते हैं, राइट का बंद रखना है तो राइट का कर सकते हैं, सेंटर दोनों बजाना है तो भी कर सकते हैं। देन क्रॉस ओवर में अगर आप जाएंगे तो फ्रंट का high pass filter, rear speaker के high pass filter, then subwoofer का अलग से कंट्रोल दिया हुआ है, लो पास फिल्टर का। देन यहाँ पर उसके भी नॉर्मल मोड को आप थ्री वे मोड में चला सकते हैं या फिर सेटिंग बिगड़ गई तो रीसेट कर सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शन डीएसपी में आपको देखने मिलेंगे। फिलहाल बैक आ जाते हैं हम लोग। यहाँ पर जी बोर्ड का ऑप्शन है, Google, Netflix, S W C steering wheel control का यहाँ पर ऐप दिया हुआ है। स्पॉटिफाई वेज जो ऐप है वो काफी ज्यादा अच्छा ऐप है, नेविगेशन में अगर आप यूज करना चाहे तो उसे यूज कर सकते हैं। बाय द वे स्टीरियो काफी ज्यादा अच्छा है एंड काफी ज्यादा डिफरेंट है। जैसे कि आपको वाईफाई वाले ऑप्शन में जाना है तो आपको यहाँ से जाना पड़ेगा, तब कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। मीडिया के वॉल्यूम को यहाँ से बढ़ाइए। देन इस तरीके का इंटरफेस जो है ना आपको चीप क्वालिटी के स्टीरियो में कभी नहीं मिल सकता आफ्टर मार्केट में। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस इसका देखने मिलेगा। ये सारे महंगे प्रोसेसर है। देन अगर आपको कोई चीज क्लियर करनी है तो इसे होल्ड करके रखिए आप, एंड उसके बाद ये यहाँ से होल्ड होगा। बाकी सारे चाइनीज स्टीरियो में कुछ इस तरीके से यहाँ से नेविगेशन बार जो है खुलता है, यहाँ से वाईफाई डाटा ये जो सारा सिस्टम है वो आता है। बट ये स्टीरियो कम्प्लीटली जो है डिफरेंट है। बाकी एंड्रॉयड ऑटो भी जो है हमारा प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और अब मैं आपको हॉटस्पॉट कनेक्ट करके दिखाता हूँ, फिर इसकी साउंड आउटपुट की क्वालिटी जो है सुनने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर आप इसकी स्पीड को देख पा रहे हैं कि कितनी जल्दी इसने यूट्यूब को ओपन कर दिया। एंड जहाँ पर मैं हूँ वहाँ पर हल्का नेटवर्क की जो प्रॉब्लम है वो रहती है, मैंने आपको हर वीडियो में बताया है, क्योंकि मैं हूँ ही ऐसे जगह पे जहाँ पर मैं sound output full, full sound में नहीं सुना सकता। एंड अगर मैं बात करूँ नेटवर्क की तो काफी गंदा नेटवर्क आता है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। वैसे सिम स्लॉट का ऑप्शन इस स्टीरियो में है, कितना स्मूथ चल रहा है एंड ज्यादा लोडिंग भी नहीं ले रहा है स्टीरियो, क्योंकि इसीलिए मैंने बोला था कि फोर प्लस सिक्सटी फोर में this is the best stereo. तो वैसे तो मैंने आपको बता दिया है कि फोर इंटू फिफ्टी वॉट का रहता है, बट आपकी तसल्ली के लिए मुझे मजबूरन साउंड को प्ले करना पड़ेगा। तो सबसे पहले म्यूजिक में चले जाते हैं हम लोग। देन यहाँ पर लाइब्रेरी में जाएंगे, यूएसबी में जाएंगे एंड ये वाला सॉन्ग हम सिलेक्ट कर लेंगे। अब सुनिए आप, फुल साउंड नहीं कर सकता मैं।
Pump up the pump up the pump up the pump pump up the baseline. Pump up the pump the
तो देखिए, माफ़ी चाहूँगा, मैं ज़्यादा वॉल्यूम को फुल नहीं कर सकता, ये मेरी मजबूरी है। बट अगर आपको इसका पूरा साउंड आउटपुट का टेस्टिंग सुनना है ना, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए। देखिए, ये जो वीडियो है ये आप स्टूडियो में देख रहे हैं, लेकिन आप मुझे ये ना समझे कि मैं सिर्फ स्टूडियो में वीडियो बनाता हूँ। मैं आफ्टर मार्केट में कार में इंस्टॉल करके मैंने एम आई के सारे मॉडल को दिखाया हुआ है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाएं एंड वहां पर आप सारी वीडियोस को देख सकते हैं। उसमें मैंने साउंड को फुल करके बजाया है। यकीन कीजिए, जो मोबाइल का ट्राइपॉड था ना, वो भी हिलने लग गया था, इतना पावरफुल आउटपुट है स्टीरियो में। सारी चीजें कंप्लीट हो चुकी है, डेमो मैंने आपको दे दिया है। एंड अब आइए मैं आपको दिखाता हूं इसके 360 Bird View कैमरे की क्वालिटी एंड प्राइस वगैरह की एक बार फाइनल बात कर लेते हैं। हाँ जी, तो कैसा लगा yuemi ecosystem का M4 Android car stereo? देखिए, मेरा ये मानना है कि M4 जो मॉडल है, सबसे पहले आप ब्रांड देखिए, ये बहुत रेप्यूटेड ब्रांड से है एंड मोबाइल इंडस्ट्री में इसने अपना एक अच्छा खासा नाम बनाया है। तो एंड्रॉयड स्क्रीन मुझे नहीं लगता कि ये अगर बना रहा है या फिर इसके एंड्रॉयड स्क्रीन आए हैं तो वो ख़राब होंगे, बाकी सबकी अपनी पर्सनल चॉइस है। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस अगर आप देखेंगे, क्योंकि आपके पास एक कार होगी, दो कार होगी, दस कार होगी, मैं हर रोज़ इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ, हर रोज़ मैं अलग-अलग ब्रांड के स्टीरियो को लगा रहा हूँ, तो मुझे एक अलग लेवल का एक्सपीरियंस है। 15-16 साल मुझे हो गया काम करते हुए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि फोर प्लस सिक्सटी फोर में this is the best. And आइए अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके 360 Bird View कैमरे की क्वालिटी, जिसे हम लोगों ने इंस्टॉल किया था ग्रैंड विटारा में। देखिए, मैंने M1, M2, M4, M6 दसों बार से भी ज्यादा इंस्टॉल कर लिए हैं। वीडियो देखनी है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए या तो फिर मेरे चैनल को एक बार चेक करें, वीडियोस वाले ऑप्शन में जाके आपको पूरा गेम समझ में आ जाएगा। क्योंकि मैं ये सिर्फ वीडियो स्टूडियो में नहीं बना रहा हूँ, जिन लोग स्टूडियो में मुझे देख रहे हैं वो सोच रहे होंगे कि भाई ये बंदा स्टूडियो में ही वीडियो बनाता है, बट ऐसा नहीं है। मैं आफ्टर मार्केट में जब काम करता हूं तब भी आपको दिखाता हूं इंस्टॉल कर करके कि क्या चीजें इंस्टॉल की है एंड रियल में कार के अंदर लगने के बाद, चाहे वो कैनवस के साथ हो चाहे वो विदाउट कैनवस हो, कैसी क्वालिटी आ रही है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं 360 Bird View कैमरे की क्वालिटी कि कार के अंदर कैसी आ रही है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे इस मॉडल को हम लोगों ने इंस्टॉल किया था मारुति सुजुकी ग्रैंड विटारा में एंड कैमरे की क्वालिटी सेम रहती है H D one zero eight zero twenty five hertz. यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैं मल्टीपल ऑप्शन में इसे बदल बदल के दिखा रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके की क्वालिटी इसकी आपको देखने मिलेगी 360 Bird View कैमरे में, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। देन अब फाइनली आ जाते हैं इधर कि भाई क्या प्राइस है इसका एंड फाइनल प्राइस क्या रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं उनचालीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की एमआरपी है। ये जो है तीसरा मॉडल है। एंड अगर मैं फाइनल प्राइस की बात करूं, यहाँ बोलना पॉसिबल नहीं है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, आपको फाइनल प्राइस वहां देखने मिल जाएगा। जहां से लीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं ये नहीं बोलता लोगों को, को मुझसे लीजिए, जिससे लेना है उससे ले लीजिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। एंड अगर मैं बात करूं नेक्स्ट वीडियो की, तो वो भी जो है yuemi ecosystem के ऊपर ही होने वाली है, बिकॉज इसका लास्ट मॉडल बचा हुआ है और बहुत जल्द लेके आऊंगा। तब तक के आप वीडियो को करके रखिए लाइक, चैनल को करके रखिए सब्सक्राइब एंड वीडियो को कर दीजिए शेयर। चलिए आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।